नमस्कार दोस्तों, KS Field पर मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी जानकारी देने वाला हूं जिसमें मैं आपको 10 प्रकार की ऐसी इनकम बताने वाला हूं जहां पर भारत सरकार या income tax department tax नहीं लेता है। यानी कि आप दोस्तों कितना भी कमाओ income tax आपको नहीं देना पड़ेगा। तो इन 10 प्रकार की जो इनकम है दोस्तों वो मैं आपको जानकारी देने वाला हूं, ताकि आप इन फ्यूचर कभी भी आपको टेंशन ना हो कि यहां से अगर आपको ज्यादा मोटा पैसा मिल रहा है तो आपको income tax देना पड़ेगा। तो दोस्तों यहां पर आप देख सकते हो 10 तरह की income tax होती है। Tax free source of income, यानी कि जहां पर आपको एक रुपए का भी tax नहीं देना है। देखिए वैसे तो आपको पता है दोस्तों ढाई लाख रुपए तक की जितनी भी इनकम होती है वो जो है टैक्स फ्री होती है। यानी कि अगर आपके पास ढाई लाख रुपए आपके बैंक अकाउंट में है तो उस पर आपको कोई भी tax नहीं देना पड़ेगा। पर ढाई लाख से जैसे ही ऊपर जाती है उस पर income tax देने का प्रावधान है। लेकिन कुछ ऐसे स्रोत भी हैं जिनमें आपको income tax नहीं देना पड़ता है। आईटी कानून धारा 10 में tax छूट वाली इन 10 आमदनियों के बारे में दोस्तों बताया गया है, जो कि मैं आपको बताने वाला हूं। नंबर एक दोस्तों, ईपीएफ में जमा रकम। अब बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं कि ये सोचते हैं कि भी ईपीएफ में जो पैसा है उसमें कितना भी पैसा डाल दो उसमें जो है tax नहीं कटता है, पर ऐसा नहीं है दोस्तों। जितनी भी मैं आपको जानकारी देने वाला हूं सारी की सारी डिटेल में बताने वाला हूं, ताकि आप ये ना सोचें कि आपको पूरी तरीके से यहां पर जो है tax माफ हो जाता है। ठीक है, तो पीएफ अकाउंट में आपकी ओर से जमा रकम income tax कानून सेक्शन 80 सी के तहत आयकर में छूट मिलती है, यानी कि ईपीएफ या पीएफ अकाउंट में जो है आपको छूट मिलती है। आपके ईपीएफ अकाउंट में नियोक्ता की तरफ से जमा किए जाने वाले रकम पर भी छूट मिलती है। इसमें शर्त यह है कि आपकी जितनी भी आपकी बेसिक सैलरी है उसका 12% से अधिक जो है आपका ईपीएफ अकाउंट में नहीं होना चाहिए। अगर इससे ज्यादा है दोस्तों तो फिर जो है आपको tax यहाँ पर देना पड़ता है। वहीं दोस्तों आपको पता होगा कि बहुत से लोग आज की तारीख में शेयर मार्केट की बात करेंगे, म्यूचुअल फंड की बात करें, इनमें पैसा लगाना बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, क्योंकि म्यूचुअल फंड में दोस्तों ये प्रावधान किया गया है पिछले साल, अगर आपने शेयर या इक्विटी म्यूचुअल फंड में निवेश किया है तो एक साल के बाद इन्हें बेचने पर मिलने वाला जो पैसा है, अगर वो एक लाख रुपए तक का रिटर्न है दोस्तों तो वो जो है टैक्स फ्री होता है। पर रिटर्न की गणना एलटीसीजी के तहत होती है। पिछले साल बजट में दोस्तों शेयर और इक्विटी फंड को जो है इसमें शामिल किया गया था। निवेश से मिलने वाली एक लाख रुपए से अधिक के रिटर्न पर आपको एलटीसीजी tax लगा दिया जाता है, यानी कि एक लाख रुपए तक पर आपको tax नहीं है, एक लाख से ऊपर पर आपको जो है tax यहाँ पर लगा दिया जाएगा। तो ये पिछले साल प्रावधान किया गया है, सरकार ने इस पर भी tax लगा दिया है। अब बात करेंगे दोस्तों तीसरा, तो शादी विवाह में मिलने वाला गिफ्ट। देखिए इसको समझना बहुत जरूरी है। एक तो वो गिफ्ट होते हैं दोस्तों जो हमें ब्लड रिलेशन से मिलते हैं, यानी कि हमारे जानने वाले से मिलते हैं। जैसे क्या दोस्तों, पति पत्नी, भाई बहन, पति या पत्नी का भाई, माता पिता, विरासत में मिली गिफ्ट या कोई भी व्यक्ति जो इस सेक्शन के अंतर्गत आता है पढ़ सकते हो। तो इसमें जो है कुछ प्रावधान है, कुछ छूट है। मानकर चलिए दोस्तों, किसी व्यक्ति की शादी है, किसी की शादी हो रही है, शादी के दौरान तीन महीने पहले या तीन महीने बाद के दौरान अगर कोई गिफ्ट मिलता है तो पूरी तरीके से टैक्स फ्री होता है। अब गिफ्ट में ऐसा नहीं है दोस्तों कि गिफ्ट की बात कर रहे हैं हम तो यहाँ पर साड़ी हो सकती है, आइटम हो सकता है, गिफ्ट में बहुत सारी चीजें हैं, यानी कि तमाम प्रकार की चीजें हैं, जैसे कि आप गहने भी मान सकते हो, पैसे मान सकते हो, यानी कि हो सकता है कोई आपका जानने वाला आपको गिफ्ट में एक लाख रुपए दे रहा हो, पचास हजार रुपए दे रहा हो, दो लाख रुपए दे रहा हो, तो आपके रिश्तेदार आपकी शादी के समय अगर कोई गिफ्ट देते हैं, वो कितनी भी कीमत के हों, वो जो है income tax के दायरे से बाहर आते हैं, यहाँ पर आपको छूट है। पर इसके साथ साथ अगर आपकी शादी को छह महीने हो चुके हैं और छह महीने के बाद अगर आपकी छह महीने के बाद अगर आप किसी से कोई गिफ्ट लेते हैं तो वहां पर आपको सिर्फ और सिर्फ पचास हजार रुपए की छूट मिलती है। पचास हजार रुपए से ऊपर की जितनी अमाउंट होगी दोस्तों उस पर जो है आपको income tax देना पड़ेगा। साथ ही साथ शादी के दौरान तीन महीने पहले या तीन महीने बाद की बात करेंगे तो आपको जो गिफ्ट मिले हैं दोस्तों, इस पैसे को आप अपने बैंक अकाउंट में भी डाल सकते हो, तब भी आपको जो है कोई भी यहाँ पर टैक्स नहीं देना पड़ेगा। पर दोस्तों यहाँ पर आपको ये जरूर बताना पड़ेगा कि ये पैसा कहाँ से आया है, किसने दिया है, तो इसके तहत जो भी रसीद वगैरह है, जो किसी ने पैसा दिया है, ये जो भी डिटेल है दोस्तों वो जो है आपको बतानी पड़ेगी। बशर्ते शादी ब्याह में जो गिफ्ट मिलता है दोस्तों उस पर आपको income tax नहीं देना पड़ता है। बहुत से लोग बचत खाता यानी कि सेविंग अकाउंट जो होता है उस पर सोचते हैं कि इस पर जो है income tax नहीं लगता है, पर यहाँ पे सोचने और समझने वाली बात है कि income tax जो है बचत खाते पर क्यों नहीं लगता है, इसकी क्या कंडीशन है। तो अगर आपके बैंक में बचत खाता है और एक साल में दस हजार रुपए तक का ब्याज मिलता है तो income tax कानून सेक्शन एट्टी टी टी के तहत आपको income tax में छूट मिलती है। यानी कि सेविंग अकाउंट में दस हजार रुपए तक का जो ब्याज मिलता है दोस्तों उस पर छूट है। अगर बचत खाते पर ब्याज सालाना दस हजार रुपए से ज्यादा हो जाता है तो दस हजार को छोड़कर ऊपर जो भी आपका ब्याज होगा उस पर आपको income tax देना पड़ेगा। तो ऐसा नहीं है, बहुत से लोग ये सोचते हैं कि साहब सेविंग अकाउंट है उस पर income tax नहीं लगता है, तो यहाँ पर दस हजार रुपए तक का प्रावधान किया गया है इंटरेस्ट के तौर पर। नंबर पांच दोस्तों बात करेंगे पार्टनरशिप फर्म, यानी कि दोस्तों आपको पता है बहुत सारे ऐसे व्यक्ति हैं जो पार्टनरशिप फर्म यानी कि जिसे हम बोलते हैं चार पांच लोग मिलकर एक साथ पैसा इकट्ठा कर कर कोई कंपनी खोल देते हैं, तो चार पांच लोग हैं इसलिए उसको पार्टनरशिप फर्म बोलते हैं। तो अगर आप किसी पार्टनरशिप फर्म में काम करते हैं और शेयर ऑफ प्रॉफिट जो भी आपको प्रॉफिट होता है आपको मिली रकम income tax दायरे में नहीं आती है और आपका जो ये रकम है दोस्तों, जो प्रॉफिट है वो income tax दायरे से बाहर हो जाता है। वास्तव में आपकी पार्टनरशिप फर्म पहले ही इस पर टैक्स दे चुकी है, income tax में छूट सिर्फ फर्म के मुनाफे पर है, आपको मिलने वाला वेतन पर नहीं है। यानी कि जो भी आपको वेतन मिलेगा उसमें किसी भी प्रकार का आपको टैक्स नहीं देना पड़ेगा।
नंबर छह दोस्तों, आपको पता है जब कोई एलआईसी कराता है तो उसके दिमाग में एक बात होती है कि हमने एलआईसी करा दिया तो एलआईसी पे जो है tax नहीं लगता है। बहुत से लोगों के विचार हैं, बहुत से लोग ये जानते हैं, पर ऐसा नहीं है। एलआईसी यानी कि जीवन बीमा क्लेम या मैच्योरिटी पर मिलने वाली जो रकम है उसको हम आज डिटेल में बढ़ने वाले हैं, पढ़ने वाले हैं ताकि आपको पता चल सके। अगर आपके जीवन बीमा पॉलिसी खरीदी है आपने, आपकी तरफ से इसका दावा करते वक्त इसकी मैच्योरिटी पर मिलने वाली रकम पूरी तरह income tax फ्री होती है। इसमें कुछ शर्तें हैं। आपके जीवन बीमा पॉलिसी का सालाना प्रीमियम उसके सम एश्योर्ड के 10% से अधिक नहीं होना चाहिए। अगर जीवन बीमा बीमा पॉलिसी में प्रीमियम इससे अधिक है तो आपके अतिरिक्त जो भी पैसा होगा उस पर आपको income tax देना पड़ेगा। यानी कि दोस्तों यहाँ पर भी एलआईसी में भी यहाँ पर प्रावधान है। अगर आपके जीवन बीमा पॉलिसी अपने परिवार के किसी विकलांग या गंभीर बीमारी से ग्रस्त किसी व्यक्ति के लिए ली है तो उसको 15% तक यहाँ पर दोस्तों छूट मिलती है। तो आप समझ सकते हो यहाँ पर भी दो कैटेगरी दी गई है, एश्योर्ड 10% से अधिक नहीं होना चाहिए और विकलांग को 15% से ज्यादा नहीं होना चाहिए। अगर इससे ज्यादा है तो फिर आपको income tax देना पड़ेगा। नंबर सात की बात करेंगे दोस्तों, वीआरएस। अब वीआरएस के बारे में बहुत से लोग जानते होंगे, बहुत से लोग नहीं जानते होंगे। दोस्तों मैं आपको बता दूं, जब कोई व्यक्ति किसी कंपनी में सरकारी या प्राइवेट में कहीं पर भी जॉब करता है तो सरकारी डिपार्टमेंट में कई बार आपको ऐसी जो है स्कीम दी जाती है सरकार की तरफ से। मानकर चलिए कोई व्यक्ति है, उसकी उम्र 50 साल है, 40 साल है, अब उससे आगे की 4-5 साल या 10 साल उससे नौकरी नहीं हो रही है, वो बीमार है, तो ऐसे में सरकारी डिपार्टमेंट में आपको समय समय पर वीआरएस दिया जाता है। यानी कि आपकी जितनी दिन की ड्यूटी बची है, जितने दिन की आपकी नौकरी बची है, उसका पैसा आप एक साथ ले लें। अगर आप एक साथ पैसा ले लेंगे तो आपको पैसा मिल जाएगा और आपको जो है सेवानिवृत्त कर दिया जाएगा, यानी कि आपको जो है नौकरी छोड़नी पड़ेगी और आपकी जगह कोई यंग व्यक्ति जो है वहां पर आकर बैठ जाएगा। तो सरकार आपको पैसे देती है। तो इसमें भी यह है कि अगर आपको वीआरएस मिलता है और आपको वीआरएस में पांच लाख रुपए तक की income मिलती है, यानी कि पांच लाख रुपए मिलते हैं, तो टैक्स फ्री है। वीआरएस पर पांच लाख रुपए तक के पैसे पर कोई tax नहीं है। पर वीआरएस के दौरान पांच लाख रुपए से जैसे ही रकम ऊपर जाती है उस पर आपको income tax देना पड़ेगा। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर यह भी है कि ये सार्वजनिक यानी कि सरकारी कंपनी पर डिपेंड करता है। अगर प्राइवेट कंपनी है तो इस दायरे में नहीं आती, प्राइवेट कंपनी में आपको जो है income tax देना पड़ेगा। पांच लाख रुपए की छूट यहाँ पर नहीं होने वाली है। नंबर नंबर आठ, विरासत या वसीयत में मिली संपत्ति। दोस्तों बहुत से लोग ऐसे होते हैं जिनके माँ बाप की, दादा दादी की या परिवार की किसी की संपत्ति होती है, तो ऐसे में माता पिता या विरासत में जो संपत्ति मिलती है, जिससे जेवर हो सकता है, नकदी हो सकता है, कैश हो सकता है, बैंक बैलेंस हो सकता है, घर में रखा पैसा हो सकता है, ये सारा का सारा income tax से बाहर है। इस पर किसी भी प्रकार का income tax नहीं लगता है। और अगर कोई वसीयत है, वसीयत के दौरान भी जो पैसा मिलता है दोस्तों वो भी आपका कहीं ना कहीं विरासत में ही है, तो इस पर भी आपको जो है income tax नहीं देना पड़ेगा। ऐसी संपत्ति से भविष्य में होने वाली जो कमाई है, ब्याज से आमदनी पर आपको अपने टैक्स स्लैब के अनुसार टैक्स देना पड़ेगा। बाकी जो है आपको ये सारी की सारी टैक्स फ्री मानी जाती है। नंबर नौ, कृषि। दोस्तों बहुत से लोग जो किसान हैं, आपको पता है आपके पास जमीन है, आप खेती करते हैं, आपके पास कृषि भूमि है, तो आप खेती या उससे जुड़ी जो गतिविधि है जिससे आप कमाई कर रहे हैं, आपको उस पर आमदनी जिस किसी भी प्रकार से हो रही हो खेती पर, उसको income tax नहीं देना पड़ता है। यानी कि कृषि से होने वाली income जो है वो income tax दायरे में नहीं आती है। ऐसी भी है जैसे कि आपने कोई फसल उगाई या किराए के रूप में मिलने वाली रकम हो सकती है, या अगर आप कृषि फार्म बनाकर जो है फार्म बना रखी है उसमें आप आमदनी कर रहे हैं, तो ये सारी की सारी किसान से रिलेटेड जितनी भी आमदनी होती है दोस्तों, खेती से जुड़ी जितनी भी फसल से आमदनी होती है, इसमें एक रुपए का भी income tax नहीं देना है। यानी कि ये पूरी की पूरी कृषि आय जो है टैक्स फ्री सरकार की तरफ से रखी गई है, जो कि बहुत ही शानदार है। किसानों को वैसे भी दोस्तों काफी दिक्कत होती है और किसानों को इसलिए income tax नहीं देना पड़ता है। नंबर दस दोस्तों, बिजनेस में खिलाने पिलाने का खर्चा। आपको पता है दोस्तों, अगर आपने कोई बिजनेस खोला है तो बिजनेस में बहुत सारे कारोबारी होते हैं, बहुत सारी आपको मीटिंग अटेंड करनी पड़ती है, बहुत सारे वेंडर होते हैं, बहुत सारे लोग होते हैं जिनसे आपका मिलना जुलना है, एम्प्लॉय भी शामिल हो सकते हैं। तो ऐसे में उनको जो खिलाने पिलाने का खर्चा होता है, उन पर जो खर्च किया जाता है, उनके स्वागत में जो खर्चा किया जाता है, उन पर भी आपको income tax देने की आवश्यकता नहीं है। ये एक प्रकार का एक्सपेंस है। इसमें सिर्फ और सिर्फ आपको अपना बिल रखना पड़ेगा कि आपने कहां पर किस व्यवसाय के रूप में और किस कारण से ये पैसा खर्च किया है, आपको यहां पर income tax नहीं देना पड़ेगा। अगर आप इस प्रक्रिया को अपनाते हैं तो आपको इस पर income tax देने से बचाया जा सकता है। यानी कि दोस्तों ये सारा का सारा काम सीए का होता है। सीए यहाँ पर आपको बताता है फर्म के अनुसार आपका जो बिजनेस है उसमें आपके कौन-कौन से खर्चे हैं और उसी हिसाब से आपको टैक्स नहीं देना पड़ता है। तो टोटल मिलाकर दोस्तों मैंने आपको आज 10 ऐसे तरीके बताए जहां पर आपको income tax में छूट है, किस तरीके से छूट है और कैसे कैसे छूट मिलती है। तो आशा करते हैं दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।